दोस्तों स्वागत है elegant tutorial के यूट्यूब चैनल पर। आज के इस video में आप class 10th के ncert का chapter 5 arithmetic progressions में ex 5.2 के question number 16 का सॉल्यूशंस को देखेंगे। इससे पहले आपको इसी एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 1 टू 15 तक का सॉल्यूशन प्रोवाइड कराया जा चुका है। हम उन सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशंस का लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप चाहें तो video को देख सकते हैं। ex 5.2 का क्वेश्चन नंबर 16 है, determine the AP whose third term is 16 and the seventh term exceeds the fifth term by 12। तो इसका मीनिंग है उस ap को ज्ञात कीजिए जिसका थर्ड टर्म 16 हो और सातवां पद उसके पांचवें पद से 12 अधिक है। तो हमको ap ज्ञात करना है कि वह कौन सा ap होगा। तो गिवन है यहाँ पर क्या कि थर्ड टर्म इज 16, तो इसका मतलब क्या, तो पहले तो यहाँ पर हम लिखेंगे given third term is 16 means A three is equal to 16। तो ए थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, ए थ्री को लिख सकते हैं A plus two D is equal to 16। आगे है यहाँ पर कि seventh term exceeds the fifth term by 12। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या लिखेंगे इसको, A seven minus A five is equal to कितना दिया हुआ है यहाँ पर, तो 12। तो ए सेवन को हम क्या लिखेंगे, ए सेवन को हम लिख सकते हैं ना ए प्लस सिक्स डी, ठीक है। उसी तरह से ये ए फाइव को क्या लिखेंगे, A plus four D is equal to 12। अब हम इसको सॉल्व करते हैं, ए प्लस सिक्स डी इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या होगा, माइनस ए और minus four D is equal to 12। और यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, ये ए और ए कैंसिल, तो six D minus four D, तो ये क्या होगा, two D is equal to 12। Therefore D is equal to 6, means common difference कितना आया, तो 6 आया। अब इस 6 को जो कि कॉमन डिफरेंस है इसके वैल्यू को हम यहाँ पर पुट करते हैं। Put d is equal to 6 in equation first, इसको हम इक्वेशन फर्स्ट लेट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना हमको कि ये जो इक्वेशन है इस इक्वेशन में d का वैल्यू हम 6 पुट कर देते हैं। तो a plus और d का वैल्यू हम यहाँ पर पुट करेंगे तो क्या होगा, ये 12 is equal to 16, therefore a is equal to 16 minus 12 तो इस तरह से ए ये कितना हो गया 4 और डी कितना आया 6। इस तरह से जो फर्स्ट टर्म आया ए वह हुआ 4 और डी कॉमन डिफरेंस वह आया 6। तो हमको अब ap निकालना है, तो ap के लिए हमको क्या करना होगा, तो जनरल फॉर्म ऑफ ap हम पढ़ चुके हैं। तो फर्स्ट टर्म क्या है, जैसे ए, तो सेकंड टर्म क्या होगा a plus D, third term क्या होगा a plus two D, fourth term क्या होगा ए प्लस थ्री डी। तो इसी कॉन्सेप्ट का हम यहाँ पर यूज करेंगे। तो यहाँ पर हम जैसे a is equal to four और d is equal to six है, तो फर्स्ट टर्म तो यहाँ पर क्या हो गया ए, ठीक है। सेकेंड टर्म क्या हो जाएगा इसका a plus d, third term a plus two D, fourth term क्या होगा ए प्लस थ्री डी, और इसी तरह से ये आगे की ओर ये ap चलते रहेगा। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसका वैल्यू पुट कर देंगे। तो ए, ए का हुआ 4 और ए प्लस डी मीन्स क्या 4 प्लस सिक्स, तो ये कितना होगा 10। उसी तरह से ए प्लस टू डी, तो ए तो है 4 और डी है 6, तो सिक्स टू जा ट्वेल्व और प्लस फोर ये कितना होगा 16, ठीक है। फिर यहाँ पर ए प्लस थ्री डी, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 22, और ये एक ap तैयार हो गया four comma ten comma sixteen comma twenty two, और हमको यहाँ पर यही चीज़ फाइंड करने के लिए कह रहा था। दोस्तों आपको ये video कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो कृपया लाइक कमेंट और सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।